जब प्रभु राम ने लंका को जीता था यानि की रावन का बद किया था और रावन बरनाशन पे था तो उस समय प्रभु राम ने लक्ष्वन को कहा कि भ्राता तुम जाओ और ये दुनिया के सबसे बड़े ग्यानी हैं बहुत सारा ग्यान है इनके पास और इनसे ग्यान लो और अपने जीवन को आगे कामियाबी के लिए तैयार करो एक अच्छे राजा के रूप में एक अच्छे सासक के रूप में लक्षमन क्या किये, रावन के सिर्हाने चले गए, रावन चुप थे, एक महा ग्यानी थे वो, वो चुप थे, उन्होंने कुछ नहीं कहा, तो फिर लक्षमन प्रभुराम के पास जाते हैं, बोलते हैं, ब्राता बड़े भहीया मैं क्या करूं, ये मुझे बताते नहीं है, कि जब तक आपके पास ज्यान नहीं होगे, जब तक ultimate truth के पास आप नहीं पहुंचोगे, इस user manuals जो God ने दिया है, ये advanced machine आपको दिया है, इस user manual का जब तक वो syllabus आप नहीं पढ़ोगे, इस school में पढ़ाई पढ़ चुके आप जो पढ़ना था, cost theta, sign theta, सब आप पढ़ चुके लेकिन अपने user manual को आप पढ़ने की बाड़ी आई, अब अपने आपको पढ़ोगा, तो सबसे पहले सीखना होगा, और सीखने की सबसे पहली सर्त ये है, कि हम जो भी जानते हैं, जितना भी जानते हैं, सब को वस आउट कर दो, तब ही आप सीख पाओगा, और कहां से सीख सकते हो, रोड पे चलते हुए वैक्ती से सीख सकते हो, कहीं से भी सीख सकते हो, और रावन ने एक बहुत अच्छी बात कही थी इसके बाद, कि है लक्षमन, मैं वो सारी चीजे कर सकता था, मैं जो सोच सकता था, और मेरा जो सबसे ड्रीम प्रोजेक्ट था, स्वर्ध में स परसो कर लूँगा और मैं टालता रहा है, तो सबसे बड़ी सिख्षा जो रावन ने लक्षमन को दी थी, काल करे सो और आज करे सो, यानि कि हर वक्त आपके लिए किम्ति है जो समय आप से बीचता जा रहा है, और इसी इस चीज से सिख्षा आप लेके जाईए, घर लेके जा बनाएट चाहते हैं आपको घर चाहिए बंगला चाहिए गारी चाहिए पता नहीं क्या गाशाए लिखो गधो आप तो आपको पता चलेगा लेकिन यह सारी चीज़ें आपको मिलेंगी तब मिलेंगी जब हम काम करेंगे और सब से jadi चीखेंगे कि यह अच्छा जिन्दगी में बहुत कामियाब होता है और ये रावन ने कहा था लक्षमन से तो इस बात को आप हमेशा आपने आप से दोड़ाईएगा कि जिस दिन आप सीखना बंद कर देते हैं जिस दिन आपके अंदर एहंकार आजाता है आपके पास सारी सक्तियां होते हुए भी आप स सीखते रही है और जितना ज्यादा सीखेंगे आप उतना ज्यादा डिलेवर करेंगे और जितना ज्यादा डिलेवर करेंगे उतना ज्यादा आप लाइफ में कामियाब होंगे और फिर सारी दुनिया आपके लिए होंगे